हेलो उस्तो नमस्कार एक बार फिर से स्वागत आपका चानक की ग्रूप आफ इकनोमिक्स में दोस्तो उडिसा ने फिर से नोटिफिकेशन रिलीज किया है 2023 में दो नोटिफिकेशन रिलीज किये थे उसमें SSB की पोस्टें थी और SSB में सेलेक्शन भी हो गए थी हमारे भी इसमें दो स्टूडेंट्स थे जो बैचस से इस बार सेलेक्ट हुए थे SSB में नेक्स्ट उसकी बाद OPSC की पोस्टें निकाल लई जिसका एक्जाम होना है और फिर से नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया है उडिसा ने SSB का तो इस से रिलेटेड SSB 2024 इस से रिलेटेड क्वाईरी बच्चों की आ रही थी तो स्केल पे है 44,900 तो 1,42,000 यह पे स्केल है बाद में को तो लगेगा कि इसका मतलब क्या होता है और पे मैट्रिक्स से जो लेवल 10 होता है ठीक है लेवल 8 लेवल 10 लेवल से और उसके हैसाब से यह सेलरी फिक्सेशन भी होता है उसके बाद जो DA वगेरा होगा वो तो हमारा ठीक आपका बढ़ता रहेगा साल में दो बार चलिए अब देखते हैं कि dates क्या है form submission की 20th of March 2024 को यह start हो जाएगा 1 p.m. से 19th of April 2024 तक means आपके बाद एक महिना है exam सिरफ form fill करने के लिए अगर हम मान के चले एक महिना टोटल इसमें हम लगा रहे हैं form filling में उसके बाद एक और दो महिने का weight और हो सकता है क्योंकि elections है ठीक है माई March that is April माई दो मन्त election में जाएगा फिर उसका result आएगा जून हम लोग minimum कह सकते हैं जून या जुलाई अगर fastly भी exam होगा जून जुलाई के बीच में होगा ठीक है जून जुलाई अगस्त हो सकता है कि इससे भी delay हो पर uncertain है कि एक्जाम कब हो ऑनलाइन प्रोसेस रहेगा और उसके बाद जो में चीज है उसमें जितनी भी आपकी qualification से एक बार आप चेक कर लिजेगा कि आप qualify इसके लिए eligible हो या नहीं हो चलिए और हम बात कर लेते हैं economic subject ही कितनी पोस्टे हैं टोटल पोस्टे 56 ठीक 56 पोस्टे टोटल है वो में की रिजर्व है 18 उसमें भी ST category के लिए रिजर्व है 13 for women 4 next SC category 9 पोस्टे टोटल है और women SC से 3 है उसके बाद है socially and economically backward classes 6 पोस्टे हैं दो women के लिए रिजर्व है यह बात जरू इसमें बात बहुत इंपोर्टन यह है जितनी वी women की पोस्टे है अगर women eligible women नहीं find out होती तो eligible main category male जो है उनको लिया जाएगा ठीक है अगर eligible women category से नहीं मिलती ठीक चलिए तो यह होगी हमारे पास total number of post है 56 यह याद रखिएगा और उसमें से category wise भी यह याद रखिए आगे चल लेते हैं कि क्या कुछ important है इस notification में ठीक है eligibility जो आपकी है आप वो देख लीजेगा कि eligible आप हो रहे हो कि नहीं अगर suitable women नहीं है तो इसकी suitable male candidate आ जाएगा ठीक है next government notification जो भी release किया है उसमें 56 post है इन post को increase भी कर सकती है government अगर कुछ सीटे वकेंट रही या वकेंशी पोजिशन अगर रही तो definitely कुछ सीटे और प्लस हो सकती है एज लिमेट बेसिक सा criteria है 21-21 लीस्ट और 42 maximum limit होने चाहिए as on 2nd gen 18 1982 से पहले नहीं होना चाहिए और 1st gen 2003 से बात का बहुत नहीं होना चाहिए ठीक है relaxation age के साफ से मिल जाएगा अगर आप category से belong करते हो चलिए next आपका कुछ वेटेज है अगर आपने कुछ कहीं work किया है तो उसका भी वेटेज है उसको भी आप read out कर लेजिएगा next only one जितना भी आपको relaxation है अपने category के साफ से कोई भी एक category के साफ से ही आपको relaxation मिलेगा जो maximum benefit आपको provide करेगा ठीक है next educational qualification देखो गया है educational qualification 55% at least होना चाहिए आपके पास ठीक है master degree में ठीक next आगे देखो उसकी बाद अगर कुछ category है आपके तो category से 50% marks equivalent 50% marks होने चाहिए main चीज है यह career assessment, career assessment में PhD आ गया या फिर आपके net है GRF है वो सब को माना गया है 25 marks ठीक 25 marks से career assessment तो अच्छा मौका है अभी colleges में job करने था written mcqs 150 marks का है और 100 mcqs होंगे 100 questions होंगे 1.5 marks होगा next वाइवा वोचे यह देखो वाइवा कितने 25 marks का है that means interview 25 marks है total होगा 200 marks ठीक अब देखें career assessment में क्या है maximum marks 25 है जो depend करता है PhD एगर है तो 25 full marks है net GRF M fill है so you got 10 marks तो यहां पर 25 marks मिलेगा आपको ठीक है career assessment के रूप में next आगे बढ़ो examination जो main है 100 questions है और 100 questions में भी 1.5 marks each है और 0.5 marks minus भी है यह थोड़ा सो ध्यान रखिएगा negative marking भी है चलिए और कुछ eligibility criteria आप उसको ठीक है एक बार total इसको go through कर लीजेगा अब हम आगे बढ़ते हैं क्योंकि application application fees इस भी नॉमिनल है 500 ठीक और उसके बाद अगर category से हैं तो 200 चलिए I hope कि यह notification आप go through हो गये होंगे जो eligibility criteria है वो भी देख लीजेए यह other eligibility criteria जो है other states वालों के लिए थोड़ा सा complicated हो जाता है ठीक है क्योंकि इसमें कुछ qualifications ऐसी है जिसमें उडिया language होनी जरूरी है अगर उडिया language में आपके बस middle school examination यह past matriculation equivalent examination उडिया उडिया language का main यहां पर role play है ठीक तो यह आप other states से है तो एक बार यह आप एक बार go through जरूर करिएगा जो उडिया language की इन्होंने main qualification मांगी गई है ठीक है अब बढ़ते हैं लेक्चरर्स की as a SSB लेक्चरर्स की post है इसमें स्लेवर्स क्या रहने वाला है स्लेवर्स देखो 2003 में यही फॉलो हुआ था स्लेवर्स एकनॉमिक्स 2021 वाला तो मेभी इस बार भी यही repeat होगा ठीक स्लेवर्स यही रहने वाला है ठीक उसमें देखो micro and macro consumer theory उसके बाद production and cost market and equilibrium अगर आप लोग UGC net qualify कर चुके हो ठीक तो UGC net qualify कर चुके हो तो better है अब वही notes अपने prepare करो जो आप UGC में use कर रहे थे because यहां UGC से ज्यादा level नहीं रहेगा level थोड़ा down रहेगा ठीक एक बाद मान के चलिएगा और अगर आपके अस material है तो more than enough है उसी material हो करिए आपका exam definitely ठीक आपको boost up मिलेगा ठीक इसी से लेटेड हमने batch भी launch किया है और specially जो batch रहेगा हमारा उडिशा SSB lecturer 2024 को कबर करेगा 23 वाले batch से हमारे दो candidate ऐसे थे जो selection हुआ था final उनका इस बार 56 पोस्ट है तो उमीद करेंगे कि इस बार भी हमारे कुछ selections हो और definitely यह course आपके लिए benefit beneficial रहे उसके लिए course validity सिक्स मन्त का रहेगा video lectures provide होंगे PDFs provide होंगी lecture wise mcqs मिल जाएंगे आपक doubt discussion के लिए group discussion के लिए group create हो जाएगा ठिक और हमारे guidance से वो तो आपके संथ रहेगी रहेगी economics specially जितना भी syllabus उसको cover करेंगे और अगर थोड़ा willing है आप तो क्योंकि willing जरूर होंगी क्योंकि हमारे इसी scores से related काफी queries आ रही थी 25th 26th March से हम लोग इस course को start कर रहे हैं आप लोग विल्कुल join कर लेजेगा definitely आपके लिए definitely boost up करेगा यह आपका courage और आपकी preparation को ठीक next देखिए कुछ-कुछ topic हम लोग live session में cover करेंगे कुछ recorded sessions करेंगे next macroeconomics and national income accounting अब यह भी देखिए national income accounting 12th level पे कुछ numericals हैं वो भी हम discuss करेंगे money and banking ठीक है जितना आप लोग कर रहे थे UGC net के लिए वो भी करेंगे तो चल जाएगा इसमें कुछ theories भी है money related theories भी है चले banking हो गया उसके बाद open economy that is open economy macroeconomics कुछ-कुछ mundial flaming approach हो गया या फिर basic से कुछ theories होगी next unit 2 public economics and international economics public finance और international economics दोनों मर्ज होगी तो यहां से basic UGC net का अगर आपने किया है तो definitely यह आप easily कर लोगे क्योंकि इसमें ज्यादा concept conceptual भी पर नहीं बनेगा बहुत सारे questions ऐसे बनेंगे जो direct बनेंगे ठीक है चले तो यह total international economics और public finance next unit है development and environmental economics देखो unit wise हर unit में दो-दो major subject है यह फिर major sub subject है that is development and environmental economics development की theories आगे यह theories और इसमें हम लोग कोशिच करेंगे सब को segregate करके एक एक करके बिस्कस करनेंगे तांकि हमारा कोई भी slavers इसमें मिस ना हो चली और अगर कुछ changes आते हैं slavers में तो हम slavers के हिसाब से चलेंगे इंडियन economy इंडियन economy total latest से लेके ठीक है इंडियन economic जो factual based question है वो ठीक है और इसमें last में आगया Odisha economy feature macro economic indicators और Odisha economy से ही आ जाएगा Odisha का current budget और economic survey ठीक है next आगया quantitative methods quantitative methods की classes हम लोग live करेंगे ठीक functions differentiation integrations इसमें सब cover हो जाएगा ठीक और इसमें statistics भी आ गया अलग कि इसमें econometrics वाला portion नहीं है जो UGC net में होता है ठीक बस वो नहीं है बाकि इसमें equivalent है आपके UGC net का बलकि level UGC का high रहता है और Odisha SSB का जो level है वो थोड़ा सा as comparative UGC थोड़ा सा down रहेगा ठीक है as comparative UGC फिर भी त्यारी आपके उपर है और इसमें से आपको कितनी सीटे लेनी है एक सीट लेनी है ठीक चलिए कोई भी अगर कोर्स से लेटर कोई doubt है तो आप given contact पे ठीक है कॉल करके inquiry अपनी ले सकते हैं चलिए तो यह basic सा एक information थी आपके लिए कि staff selection board की तरब से त्यारी अभी जारी कर दीजिए especially UDISA के जो audience है नम UDISA की audience की ही बार-बार इसमें call आ रही थी क्योंकि बाहर other states वाले इसको फिल नहीं कर रहे other states वालों के लिए कोई scope अगर language criteria फुल्फिल करते हो तो ही scope है otherwise जो UDISA candidate है उनके लिए यहाँ पर बढ़िया चीज है कि outside आपको नहीं होगा चलिए यह short information थी अब बाकी upcoming videos के लिए बने रहेएगा चाहण अची group of economics से साथ Thank you so much